हेलो बच्चों, नमस्कार। प्यारे बच्चों, आज हम ट्वेल्थ के six chapter A O D application of derivatives का चैप्टर शुरू करने जा रहे हैं। और प्यारे बच्चों, ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है क्योंकि डेरिवेटिव्स में जितनी भी चीजें आपने पढ़ी हैं आज आप उसकी एप्लीकेशंस पढ़ने जा रहे हो। एप्लीकेशंस मतलब कहाँ कहाँ पे इसका यूज होता है, कहाँ कहाँ पर इसका यूज होता है, ये सारी चीजें हम लोग पढ़ने जा रहे हैं। तो इसके अंदर आपके टॉपिक्स किस किस तरह के होते हैं। एक होता है रेट ऑफ चेंज का टॉपिक, एक होता है INCRESING डिक्रीजिंग का टॉपिक, एक होता है टेंजेंट नॉर्मल का टॉपिक, एक होता है अप्रोक्सीमेशन का टॉपिक, एक होता है लोकल मैक्सिमम मिनिमा और उसी में मैक्सिमम मिनिमा होता है। तो इतने सारे टॉपिक होते हैं जो इस साल आपके सिलेबस में से रेट ऑफ चेंज का और अप्रोक्सीमेशन का टॉपिक हटा दिया गया है आपके सिलेबस में से, लेकिन बाकी तीनों टॉपिक आपके सिलेबस में है, INCRESING डिक्रीजिंग, टेंजेंट नॉर्मल और मैक्सिमम मिनिमा, ये आपके सिलेबस में अभी भी है, बने हुए हैं, तो हम इसको पढ़ेंगे। तो आज शुरू कर रहे हैं हम INCRESING डिक्रीजिंग। क्या शुरू कर रहे हैं आज हम? INCRESING decreasing, INCRESING and decreasing. ठीक है जी, INCRESING और डिक्रीजिंग। चलिए बच्चों, चलिए अब शुरू करते हैं कि आखिरकार INCRESING डिक्रीजिंग है क्या। अच्छा बच्चों, INCRESING डिक्रीजिंग आपके बिल्कुल उसी रिलेशन फंक्शन की तरह है जो आप लोगों ने इलेवेंथ क्लास में पढ़ी थी। बस इसमें क्या होगा, एक फंक्शन होगा आपके पास और आपको ये प्रूव करना है कि क्या ये डेरिवेटिव करने के बाद इंक्रीज कर रहा है, यानी डेरिवेटिव करने के बाद इसकी वैल्यू बढ़ेगी, बढ़ती हुई नजर आएगी या घटती हुई नजर आएगी। तो ये सारी चीजें हमें प्रूव करनी है। तो यानी INCRESING और डिक्रीजिंग के बारे में जो हम पढ़ने जा रहे हैं तो वो क्या है। अब इसके नाम के आगे स्ट्रिक्टली लगता है कि स्ट्रिक्टली INCRESING, स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग। तो स्ट्रिक्टली INCRESING का मतलब क्या कि अगर आप किसी वैल्यू से ग्रेटर पुट करना शुरू कर दो तो वह हर हाल में क्या करती चली जाएगी, इंक्रीज। या किसी वैल्यू से लेस देन पुट करना चले कर दो और एक बार इंक्रीज होना शुरू हो गई तो जितने मर्जी उससे छोटी वैल्यू रख दो, हर बार क्या करेगी, इंक्रीज ही करेगी। तो इंक्रीज करने का मतलब यह है कि एक वैल्यू के बाद उससे बड़ी रखते चले जाओ या उससे छोटी रखते चले जाओ, जैसी कंडीशन बनेगी वो इंक्रीज ही करना चाहिए या डिक्रीज ही करना चाहिए। तो इस तरह के क्वेश्चन को हम लोग INCRESING डिक्रीजिंग के लिए स्ट्रिक्टली मान के चलते हैं कि हाँ भाई हर हाल में ऐसा करेगा। तो चलिए एक काम करते हैं, एक छोटा सा क्वेश्चन लेते हैं और बताते हैं कि हाँ जी क्या क्वेश्चन, क्या हमारा फंक्शन इंक्रीज कर रहा है। तो चलिए देखिए, मान लीजिए हमें एक फंक्शन दिया है f of x is equal to x cube three x square plus four x, और आपसे पूछा गया है, ठीक है, और बोल रहा है कि x belong to real number, यानी x जो है वो रियल नंबर से बिलोंग कर रहा है, यानी कोई भी रियल नंबर हम पुट कर सकते हैं। अब बोल रहा है आपसे कि बताइए क्या हम इसे, क्या हम इसे इंक्रीज कर सकते हैं, INCRESING, स्ट्रिक्टली INCRESING के लिए सॉल्व करने के लिए बोल रहा है। क्या बोल रहा है? स्ट्रिक्टली INCRESING के लिए सॉल्व करने के लिए बोल रहा है। क्या हम कर सकते हैं? तो देखो बच्चों, करेंगे बिल्कुल। आपको फंक्शन क्या दिया हुआ है, f of x is equal to x cube minus three x square plus four x. आप इसका डिफ्रेंसिएशन कर दो, यानी डेरिवेटिव कर दो, डिफ्रेंशिएट विद रिस्पेक्ट टू किसके, x के। तो ये बन जाएगा एफ डैश एक्स। डेरिवेटिव में क्योंकि d y by d x तो है नहीं, डैश लग जाता ऊपर, तो करो डेरिवेटिव, पावर आगे एक कम, पावर आगे एक कम, और ये बन जाएगा फोर। ये क्या बन जाएगा, फोर, ठीक है। अच्छा, अब मुझे इसमें कुछ ऐसी कंडीशंस बनानी है, अब मुझे इसमें कुछ ऐसी कंडीशंस बनानी है कि मेरे लिए ये एक बहुत आसान पहलू बन जाए INCRESING दिखाने के लिए। अब देखो क्या, अगर बच्चों मैं इसको थ्री प्लस वन लिख दूं तो कोई दिक्कत नहीं, इसमें से थ्री कॉमन ले लो, अंदर क्या बचेगा, x square minus two x plus one plus one, सही बात है। अब अगर गौर से देखा जाए तो क्या ये आपको a square minus two a b plus b square जैसा लग रहा है कि नहीं लग रहा है, जल्दी बता दो। लग रहा है। अच्छा, तो क्या मैं इस पूरे हिस्से को, क्या मैं इस पूरे हिस्से को जल्दी बता दो कैसे लिख सकता हूं? हाँ जी, x माइनस वन का होल स्क्वायर, क्यों, a square plus b square minus two a b, सही बात है कि नहीं है? अच्छा, अब हर हाल में ना मैं बता दूं आपको, ये इंक्रीज ही करेगा, ये हर हाल में इंक्रीज करेगा। कहेगा सर आ, अब आप बोलोगे कि सर आप किस इस, आ, किस मकसद से ये बात आप बोल सकते हो, किस मकसद से बोल सकते हो? इसने क्या बोला है, x किससे बिलोंग कर रहा है, रियल नंबर से। अब आप दुनिया का कोई सा भी रियल नंबर यहां पुट करके देख लो, हर हाल में वो वैल्यू जीरो से बड़ी ही आने वाली है। करके देख लो चाहे, चलो ट्राई करते हैं, ठीक है। रियल नंबर जीरो है ना, जीरो पुट करते हैं। चलो इधर देखो, यहां देखो, अगर मैं यहां जीरो पुट करता हूं तो zero minus one minus one minus one का स्क्वायर क्या होता है, वन, और one into three three plus one, देखो जीरो से बड़ा आया, आया कि नहीं आया? अब आप चाहे तो यहाँ पे वन पुट करके देख लो, वन माइनस वन जीरो, तो जीरो से मल्टीप्लाई होगा तो ये भी जीरो हो जाएगा, लेकिन अभी यहाँ कौन है, प्लस वन, देखो जीरो से बड़ा है। दो पुट करके देख लो, दो माइनस एक एक, एक का स्क्वायर एक, एक इंटू में तीन, तीन प्लस एक चार, देखो भी बड़ा है, ठीक है। यानी आप कोई माइनस का नंबर पुट करो, चाहे प्लस का नंबर पुट करो, चाहे रूट का नंबर पुट करो, हर हाल में ये क्या आ रहा है भाई, जीरो से बड़ा। तो इसलिए क्या है, स्ट्रिक्टली INCRESING है। क्या है, स्ट्रिक्टली INCRESING। हमें बच्चों इस तरीके से चेक करना होता है। अभी यहीं खत्म नहीं होती है कहानी, अभी करते जाओ और भी कहानियां शुरू करते हैं इसमें। अभी तो साइन कॉस के टर्म में भी आएंगी, लेकिन पहले मैं आपको सारे डिजिट वाले करवाता हूँ, ठीक है। जैसे एक क्वेश्चन ये देखो, क्वेश्चन नंबर फाइव ये करवाता हूँ। इसमें हमें स्ट्रिक्टली INCRESING और डिक्रीजिंग चेक करना है। मिटा दो ये। हाँ जी, जैसे बच्चों ये देखो, एक आपको फंक्शन दिया गया है f of x is equal to two x के क्यूब माइनस थ्री एक्स की square minus thirty six x plus seven. ये आपको एक फंक्शन दिया गया है और आपसे कहा गया है कि भाई आप इस फंक्शन से सॉल्व करके स्ट्रिक्टली INCRESING और स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग के बारे में बताइए। ठीक है जी, बता देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। हम सबसे पहले क्या करेंगे, इसका डिफ्रेंशिएट करेंगे, ठीक है। अच्छा एक बात और, ये डायरेक्ट ऐसे नहीं लिखना है, यहाँ पे ऐसे लिखना है, the given function is f of x is equal to two x का क्यूब माइनस थ्री एक्स का square plus thirty six x plus seven, यही था ना, ठीक है, ये भी माइनस है, ठीक है। अच्छा अब क्या करेंगे, differentiate with respect to x, तो एफ डैश एक्स पावर आगे एक कम सिक्स एक्स स्क्वायर, पावर आगे एक कम सिक्स एक्स छत्तीस, एक्स का तो वन बन जाएगा, सेवन जीरो बन जाएगा, ठीक है। अच्छा अब क्या करने वाले हैं हम, सिक्स अगर मैं कॉमन ले लूं तो बचेगा x square minus x minus six, सही बात है। अब ये आपको क्वाड्रेटिक इक्वेशन जैसा लग रहा होगा, लग रहा है कि नहीं लग रहा बच्चों? क्या आप इसका फैक्टर बना सकते हैं? जी बिल्कुल बना सकते हैं। हम लोगों ने छोटी क्लासों में फैक्टर बनाना ही मेन तरीके से सीखा है। तो कैसे बनाएंगे, सिक्स का फैक्टर क्या बनेगा, थ्री और टू, और बीच में क्या चाहिए, वन, मिडल, मिडल स्प्लिटिंग करेंगे, ठीक है, मिडल का फैक्टर, और माइनस सिक्स को मैं थ्री इंटू टू लिख सकता हूँ, तो यहाँ से x कॉमन तो x minus three, two common x minus three, तो बन जाएगा सिक्स और ये बन जाएगा x माइनस थ्री कॉमन, बचेगा x प्लस टू, ठीक है, और ये f डैश x। तो बच्चों हमारे पास कंडीशन ये आ गई, हमारे पास कंडीशन ये आ गई, ठीक है। नाउ अब याद रखना, जब भी INCRESING डिक्रीजिंग का केस आता है ना हमारे पास, जब भी INCRESING डिक्रीजिंग का केस आता है हमारे पास, तो हमें जब INCRESING का केस आए तो जीरो से बड़े की तरफ लेके चलना पड़ता है और डिक्रीजिंग का केस आए तो जीरो से छोटे की तरफ लेके चलना पड़ता है, ठीक है जी, ठीक है। Now the function, now the function is solved, is solved for increasing, for strictly increasing, strictly increasing, ठीक है जी। तो चलिए, हाँ भाई, स्ट्रिक्टली INCRESING मतलब क्या, f dash x greater than किसके रखेंगे, जीरो के रखेंगे। तो भाई f डैश एक्स की वैल्यू क्या है, ये six x minus three x plus two greater than zero. छह को उठा के उधर ले जाओ, जीरो हो जाएगा, हाँ जी बिल्कुल हो जाएगा। तो बचा क्या, x minus three x plus two greater than zero. अब हमारे पास यहाँ पे दो वैल्यू आ रही है, दो तरह की वैल्यू आ रही है, ठीक है। दो तरह की वैल्यू कौन कौन सी आ रही है भाई, कि या तो एक बार हम थ्री का अनुमान लगा लें, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, हमें बोला क्या गया है, हम्म ठीक है, greater than and equal to zero, greater than and equal to zero लेके चलो, greater than and equal to zero लेके चलो, ठीक है, कि जीरो पे भी किस पे बना देगी। चलिए तो भाई इस पे सॉल्व करेंगे हम। अब हमें ये चेक करना है, आखिरकार हमें ये देखना है कि किस वैल्यू को पुट करने के बाद यहाँ पे INCRESING बन रही है और किस वैल्यू को पुट करने के बाद यहाँ पर डिक्रीजिंग बन रहा है। अब देखो ये greater than and equal to भी है, तो चलो नाउ नाउ भाई क्या करेंगे, x माइनस थ्री को एक बार जीरो के बराबर ले लेंगे और एक बार x प्लस टू को जीरो के बराबर ले लेंगे, क्योंकि बराबर का केस भी चल रहा है। अच्छा अब ये माइनस का थ्री उधर जाके प्लस का हो जाएगा, ये प्लस का टू उधर आके माइनस का हो जाएगा, ठीक है ना। अब एक क्या करो, नंबर लाइन क्रिएट करो, यहां लिखेंगे माइनस इन्फिनिटी, यहां लिखेंगे इन्फिनिटी। आपने दो नंबर क्रिएट किए, थ्री और माइनस टू, तो भाई माइनस टू तो लेफ्ट हैंड साइड पे आएगा, ठीक है, और थ्री किधर आएगा भाई, राइट हैंड साइड पे आएगा, ठीक है। इस तरीके से हमने इसके ये बना लिया। अब हमें इसमें इंटरवल निकालना है, कौन सा इंटरवल, कि कौन सी वैल्यू पुट करने पर INCRESING होगा और कौन सी वैल्यू पुट करने पर डिक्रीजिंग होगा। तो INCRESING का मतलब ये हुआ कि जब वैल्यू जीरो से बड़ी होती जाएगी, और अगर कोई वैल्यू पुट करने पे जीरो से छोटा आता है तो इसका मतलब वो डिक्रीजिंग करेगा, ठीक है। तो उल्टा काम करना है हमें। तो चलो भाई पहली वैल्यू हम माइनस इन्फिनिटी से माइनस टू के बीच में पुट करेंगे, ठीक है, तो करो माइनस इन्फिनिटी से माइनस टू के बीच में माइनस थ्री आता है, माइनस फोर आता है, माइनस सिक्स आता है। तो मैं माइनस थ्री पुट करके देखता हूँ, किसमें पुट करके देखूँगा, मैं इसमें पुट करके देखूँगा। पुट करो भाई, यहाँ पुट करो जरा माइनस थ्री। तो माइनस थ्री अगर पुट करते हो इन दोनों के बीच का, तो minus three minus three minus six, और यहाँ पे पुट करोगे तो माइनस का वन हो जाएगा। सही बात है, यानी कि मल्टीपल करने के बाद तो ये प्लस की डिजिट आई, मतलब कि जीरो से क्या आया, बड़ा आया। तो इसका मतलब क्या देख रहा हूं कि इसके बीच की वैल्यू पुट करने पर, इसके बीच की वैल्यू पुट करने पर वैल्यू क्या कर रही है, इंक्रीज कर रही है, तो यानी कि ये प्लस इंक्रीज करेगी। अब माइनस टू से तीन के बीच में यहाँ पे कोई वैल्यू पुट करके देखो कि भाई क्या आता है। तो भाई माइनस टू से तीन के बीच में जीरो भी आता है, वन भी आता है, टू भी आता है, माइनस वन भी आता है। तो पुट करके देखते हैं, मान लो माइनस वन पुट कर दिया, करना जरा यहाँ पे minus one minus three minus one plus two, तो ये हो गया माइनस का फोर और ये हो गया प्लस का वन, तो ये तो माइनस का डिजिट आया भाई, ठीक है। लेकिन ना मुझे तसल्ली नहीं हो रही, मैंने देख रहा हूँ कि भाई माइनस का डिजिट भी इसी के अंदर है, प्लस का डिजिट भी इसी के अंदर है। चलो प्लस का भी रख के देखते हैं। मान लो हमने क्या रख दिया, प्लस का टू रख दिया, प्लस का टू तो आ सकता है ना, रख के देखते हैं। हाँ जी, प्लस का टू रखना जरा, तो टू माइनस थ्री और टू प्लस टू, तो ये आ गया माइनस वन प्लस का फोर, तो भाई ये तो आ गया माइनस फोर, यानी कि जीरो से क्या आ रहा है, छोटा। तो इसका मतलब ये क्या करेगा भाई, डिक्रीज करेगा। ये क्या करेगा, डिक्रीज, यानी इनके बीच की कोई वैल्यू रख रहे हैं तो वो क्या कर रहा है भाई, डिक्रीज कर रहा है। अच्छा, अब तीन से आठ के बीच की कोई वैल्यू रख के देखते हैं। तो मान लो हमने चार पांच छह सात ये सब इसके बीच में आता है, मान लो हमने पांच रख दी, रखना जरा, पांच माइनस तीन दो, पांच और दो सात, हाँ जी देखना सात दूनी चौदह, क्या इंक्रीज कर रहा है, जी बिल्कुल कर रहा है। तो इसका मतलब हमने क्या देखा, तीन से इन्फिनिटी के बीच में भी वैल्यू क्या कर रही है, इंक्रीज कर रही है। तो now strictly नहीं, interval for interval intervals for strictly increasing, हाँ जी स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग के लिए इंटरवल क्या बनेगा बताओ जल्दी। एक तो बनेगा हाँ माइनस इन्फिनिटी से लेके माइनस टू तक, और दूसरा बनेगा तीन से लेके इन्फिनिटी तक। अच्छा अब ये भी चेक करो, क्या माइनस टू पुट करने पे कुछ ऐसा हो रहा है जीरो जैसा? हाँ जी माइनस टू पुट करना, माइनस टू माइनस टू, हाँ जी जीरो बन रहा है। थ्री पुट करना, हाँ जी जीरो बन रहा है। तो इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि इंटरवल जो बनेगा वो कहां से कहां तक बनेगा, माइनस इन्फिनिटी से माइनस टू तक, माइनस इन्फिनिटी से माइनस टू तक, और यहां ये वाला ब्रैकेट, यहां पे ये वाला ब्रैकेट, ठीक है। अब देखो ये वाली कड़ी तो हम छोड़ रहे हैं, ये वाली कड़ी तो हम क्या कर रहे हैं, छोड़ रहे हैं। अब क्या बनाएंगे, यूनियन। अब क्या बनाएंगे, यूनियन। क्यों? क्योंकि इसके अलावा ये भी इंक्रीजिंग कर रहा है, ये तो इंक्रीज कर रहा है और साथ में ये भी इंक्रीजिंग कर रहा है। तो इसका मतलब हमें इसका क्या करना है, गैप देना है, इसको छोड़ना है। तो छोड़ने के लिए, क्योंकि इसको और इसको जोड़ना है, तो जोड़ने के लिए प्लस तो लगा नहीं सकते, तो हम यूनियन लगाएंगे। मतलब ये यूनियन ये थ्री, सॉरी थ्री और यहां पे इन्फिनिटी, और यहां पे ब्रैकेट कौन सा वाला, ओपन वाला। और अब किसके लिए करेंगे, इंटरवल Interval for strictly strictly decreasing, ठीक है जी। तो इसके लिए क्या आएगा बच्चों, इसके बीच में माइनस टू से थ्री के बीच, ठीक है। नहीं करो भाई, नोट करो, ऐसे करना होता है बच्चों। चार नंबर का क्वेश्चन है और इस तरीके से होता है। करो बच्चों, करो करो। चलो बच्चों ये हो गया होगा। अच्छा बच्चों हाँ, यहाँ पे भी ब्रैकेट वही वाला आएगा क्योंकि यहाँ से भी तो जीरो क्रिएट कर सकते हैं ना, ठीक है, क्लोज ब्रैकेट ही आएगा, सही कर लेना उसको। अच्छा अब मोस्टली बच्चों को मैंने देखा है यही चीज बनाने में सबसे ज्यादा दिक्कत होती है उनको, सबसे ज्यादा बच्चों को यही दिक्कत होती है। तो इसके लिए मैं एक छोटा सा क्वेश्चन लेता हूं अपनी तरफ से। इसके लिए एक छोटा सा क्वेश्चन हम अपनी तरफ से लेते हैं और चेक करते हैं कि आखिरकार क्या कमी रह जाती है हमें सॉल्व करने में। तो देखो जरा, एक क्वेश्चन है, X, x minus one, x minus two, x minus three greater than zero, ये दिया हुआ है, ठीक है, सिर्फ ये दिया हुआ है ग्रेटर देन जीरो, ठीक है। और अब बोला है स्ट्रिक्टली INCRESING स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग, तो भाई अगर ये x है तो क्या मैं इसको x माइनस जीरो लिख सकता हूं? जल्दी बोलो, लिख सकता हूं कि नहीं? बिल्कुल लिख सकता हूं भाई। अच्छा, अब इसको नंबर लाइन पे अगर मैं रिप्रेजेंट करना चाहूं तो ये माइनस इन्फिनिटी, ये इन्फिनिटी, ठीक है। अब इसको अगर सॉल्व करोगे तो x बराबर जीरो, x बराबर वन, x बराबर टू, x बराबर थ्री। अब कहोगे सर यहाँ बराबर तो है ही नहीं, तो आपने बराबर रख कैसे दिया? तो ऐसे कंडीशन में हमें क्या करना पड़ता है, लेट करना पड़ता है। क्या करना पड़ता है? लेट। हाँ भाई, ज्यादा से ज्यादा लेफ्ट हैंड साइड पे कौन है? जीरो। फिर राइट हैंड साइड पे कौन है? वन। फिर राइट हैंड साइड पे कौन है? टू। फिर राइट हैंड साइड पे कौन है? थ्री। अब हमें चेक करना है कि इस फंक्शन में किसकी बीच की वैल्यू पुट करें तो हमारे पास वैल्यू पॉजिटिव आएगी और किसकी वैल्यू पुट करें तो नेगेटिव आएगी। चलो माइनस इन्फिनिटी से जीरो के बीच में जो भी आता है पुट करके देखो, माइनस वन आता है तो माइनस वन माइनस वन, ये तो पूरा ही जीरो हो गया भाई। नहीं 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 नहीं, sorry sorry, minus one minus one, तो ये क्या बनेगा? देखो minus one minus zero, minus one minus one, minus one minus two, minus one minus three. हाँ जी, तो ये हो गया माइनस का वन, ये हो गया माइनस का टू, ये हो गया माइनस का थ्री, ये हो गया माइनस का फोर। तो चार बार माइनस यानी सारी वैल्यू पॉजिटिव आएगी, तो इसका मतलब यहाँ पे करेगी क्या? इंक्रीज। अच्छा, अब भाई क्या, जीरो से एक के बीच में तो हाफ होता है, जीरो से एक के बीच में हाफ आता है, हमारे लिए सबसे आसान नंबर, हाफ पुट करके देखते हैं, ठीक है। तो हाफ माइनस जीरो तो जीरो हो जाएगा, sorry half minus zero half, half minus एक माइनस का हाफ, हाफ माइनस दो माइनस का थ्री बाय टू, सही बात है, हाफ माइनस तीन तो माइनस का फाइव बाय टू यानी कि ढाई, तो यहाँ तो तीन बार माइनस आया तो नेगेटिव करेगा, तो ये नेगेटिव हो गया। अब वन से टू के बीच में करते हैं, तो वन से टू के बीच में क्या होता है? थ्री बाय टू, ठीक है, थ्री बाय टू करके देखते हैं, three by two minus zero three by two, three by two में से वन जाएगा one by two, three by two में से डेढ़ जाएगा माइनस का one by two, three by two में से थ्री जाएगा तो कितना आ जाएगा? माइनस का थ्री बाय टू, तो दो बार माइनस आ गया तो इसका मतलब प्लस इंक्रीज करेगा। अच्छा, अब थ्री से थ्री से टू से थ्री के बीच में क्या आता है? ढाई, है ना भाई, तीन से दो से तीन के बीच में ढाई आता है और ढाई को लिखते हैं पांच बटा दो, तो पांच बटा दो रख के देखते हैं, पांच बटा दो माइनस जीरो पांच बटा दो, पांच बटा दो में से एक गया तीन बटा दो, पांच बटा दो में से दो गया हाफ, पांच बटा दो में से तो माइनस का हाफ, तो ये एक बार माइनस आ रहा है तो इसका मतलब नेगेटिव वैल्यू आएगी, तो इसका मतलब क्या होगा यहाँ पे? नेगेटिव। अब बाकी तीन से बड़ी कोई भी वैल्यू पुट कर लो, अब तीन से इन्फिनिटी के बीच में चार पांच छह कुछ भी चार कर दो, चार माइनस जीरो चार, चार माइनस एक तीन, चार माइनस दो, हाँ भाई दो, चार माइनस तीन एक, सारी पॉजिटिव है तो ये रहा प्लस, ठीक है।
तो अब हमें इंटरवल क्रिएट करना है। अब हमें क्या क्रिएट करना है? इंटरवल क्रिएट करना है। तो बच्चों यहाँ पे आपको पहले से ही फंक्शन किस तरीके का दिया हुआ है, सिर्फ ग्रेटर देन, इक्वल टू तो है नहीं, तो यहाँ पे हमें ना किसी भी तरीके से ये वाले क्लोज ब्रैकेट लगाने की जरूरत नहीं है। अगर इक्वल टू जीरो भी जाता है तब ऐसा करते हैं, ठीक है। तो हमें, और हाँ ये तभी होता है जब स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग और स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग की बात की जाए। यहाँ पे कोई स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग की बात नहीं की जा रही है। तो यहाँ पे जो आपका इंक्रीजिंग बनेगा, आपका जो इंक्रीजिंग बनेगा वो क्या बनेगा, माइनस इन्फिनिटी से जीरो यूनियन, एक से दो यूनियन, तीन से इन्फिनिटी। और जो डिक्रीजिंग बनेगा, डिक्रीजिंग बनेगा वो क्या बनेगा, जीरो से एक यूनियन दो से तीन। पल्ले बड़ी बात। और अगर स्ट्रिक्टली वर्ड यूज करते तो क्या लगता, क्लोज ब्रैकेट भी लगना शुरू हो जाते, ठीक है। नोट करो, नोट करो, फिर एक दो क्वेश्चन और कराते हैं अभी, ठीक है जी। अब जैसे ये क्वेश्चन देखो, ये क्वेश्चन ये देखो, ठीक है, नोट कर लिया। अब एक क्वेश्चन ये देखो, इसके बाद काफी हद तक हम्म ये देखो क्वेश्चन, आपको एक फंक्शन दिया गया है f of x is equal to ten minus six x minus two x square, ठीक है, ये दिए, हाँ। तो हम लिखेंगे the given function is this, ठीक है, given given function is this. अब क्या करेंगे, differentiate with respect to x, तो ये बनेगा एफ डैश एक्स, टेन तो जीरो हो जाएगा, सिक्स और ये हो जाएगा माइनस का टू टू फोर एक्स, ठीक है। नाउ अब क्या करेंगे, एफ डैश एक्स, ठीक है, सॉल्व करेंगे किसके लिए, जल्दी बताओ भाई, सॉल्व करेंगे किसके लिए, जीरो के लिए, मतलब इंक्रीजिंग के लिए, या लिख दो ना यहाँ पे सॉल्व फॉर स्ट्रिक्टली, या स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग बोला भी है, एक मिनट, स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग, ठीक है, हम्म ठीक है, क्या derivative with respect to x, f dash x, तो टेन जीरो हो गया, सिक्स हो गया, पावर आगे एक कम टू। हाँ भाई, सॉल्व फॉर स्ट्रिक्टली INCRESING। अब यहाँ पे कोई हमारे पास एक्स्ट्रा टर्म तो है नहीं, तो बस क्या करेंगे, एफ डैश एक्स और ग्रेटर देन जीरो रखेंगे, ठीक है, क्या रखेंगे, ग्रेटर देन जीरो रखेंगे, ठीक है भाई। चलो जरा सॉल्व करना, minus six minus four x greater than zero. अब क्या करोगे भाई, माइनस का सिक्स उठा के उधर उधर ले जाओ तो क्या बन जाएगा, जल्दी बोलो, ये बन जाएगा आपका क्या भाई, माइनस का सिक्स उधर जाएगा तो प्लस का सिक्स बन जाएगा। अब क्या करना भाई, क्योंकि हमें तो भाई ये अब फोर है, फोर उठा के वहां ले जाओ तो क्या बन जाएगा, माइनस का एक्स सिक्स अपॉन में फोर, कैंसिल आउट करेंगे थ्री अपॉन में टू, तो यानी minus x three by two. लेकिन बच्चों एक्स का भी माइनस का नहीं रहना चाहिए, तो आपको पता है माइनस शिफ्ट उधर करेंगे, और आपने छोटी क्लासों में सीखा है कि अगर इनइक्वालिटी में एक्स वाले का एक्स का माइनस डिजिट को दे दिया जाए तो सिंबल भी क्या हो जाता है, चेंज हो जाता है। तो एक्स ही आ गया। चलो अब क्या करना है, स्ट्रिक्टली INCRESING दिखाना है, तो स्ट्रिक्टली INCRESING कैसे दिखाएंगे, ये माइनस इन्फिनिटी, ये इन्फिनिटी, एक्स की वैल्यू एक ही बनी है हमारे पास, कौन सी, माइनस तीन बटा दो। अब हमें ये रख के देखना है कि माइनस तीन बटा दो से अगर मैं कोई छोटी वैल्यू रखता हूं तो इंक्रीज करेगा या डिक्रीज। अरे सीधी सी बात है यार, अगर आप माइनस तीन बटा दो से छोटी कोई भी वैल्यू रखोगे तो वह सीधी बात है, ये तो ऑलवेज सी बात है, बड़ा ही होगा। तो इसका मतलब ये कौन हुआ, इंक्रीज वो डिक्रीजिंग। लेकिन माइनस तीन बटे दो से कोई भी वैल्यू रखोगे आप आगे तो वो तो ऑब्वियस सी बात है इससे बड़ी होगी, चाहे तो रख के देख लो भाई, माइनस थ्री बाई टू है, आप वहां पे वन रख दो तो माइनस वन तो इससे बड़ा होता है ना, तो इसका मतलब क्या हुआ कि ये हिस्सा कौन सा है, पॉजिटिव का। तो बस स्ट्रिक्टली INCRESING, स्ट्रिक्टली INCRESING। हाँ जी जल्दी बता दो, स्ट्रिक्टली INCRESING के लिए क्या फंक्शन रहा? हाँ भाई माइनस तीन बटा दो से लेके इन्फिनिटी तक। और स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग के लिए क्या रहा, क्या रहा, माइनस इन्फिनिटी से माइनस थ्री बाय टू तक, इस तरीके से, ठीक है। करो, आपको सिर्फ फंक्शन पहचानना आना चाहिए, उसके बाद तो पता ही है आपको। जय श्री राम। नोट करो बच्चों, फिर एक क्वेश्चन और कराता हूं अच्छा सा।
हम्म, एक क्वेश्चन ये है, ये देखो, ये मुझे करके दिखाओ, आप लोग करके दिखाओ, ट्राई करो फिर मैं करवाता हूँ। ये आया हुआ है, मैं बता देता हूँ कब, ये बोर्ड के पेपर में आया हुआ है 2010 में, ठीक है। और फंक्शन क्या दे रखा है, f of x is equal to twenty minus nine x minus, sorry minus नहीं है, plus six x square minus x cube. चलो करके दिखाओ, ये, ये करके दिखाओ मुझे। 2010 में आया भाई ये
ये किसमें रखा है?
दोनों। हाँ जी, उम्मीद करता हूं कर लिया होगा आपने, ठीक है। वीडियो पॉज करके पहले खुद किया कर, करो बच्चों, ठीक है। चलो आप लिख लोगे, the given function is this. Now differentiate with respect to x, f dash x ये जीरो, ये नाइन, ये आगे करेंगे सिक्स टू जो twelve, three x square minus nine twelve x minus three x square. अब एक काम करो, आप इसमें से क्या करो, माइनस का थ्री एक्स माइनस का थ्री कॉमन ले लो, तो आप क्या देखोगे, एक्स स्क्वायर वाली चीज प्लस में हो गई है, ये वाली चीज माइनस में हो गई है, हाँ कि ना, और ये वाली चीज भी किसमें हो जाएगी, प्लस में हो जाएगी। पता है ना कैसे कॉमन लिया, माइनस का थ्री एक्स कॉमन लिया तो एक्स स्क्वायर प्लस में, ट्वेल्व में से माइनस थ्री कॉमन ले लिया तो माइनस का हो जाएगा क्योंकि माइनस माइनस प्लस होता है, तो फोर एक्स, और इसमें से माइनस थ्री कॉमन ले लिया तो प्लस का थ्री, ठीक है। अच्छा अब क्या करो, इसका फैक्टर बना दो, इसका फैक्टर बना दो, बनाओ फैक्टर, एक्स स्क्वायर थ्री वन जा थ्री, तो मतलब माइनस का थ्री और माइनस का एक्स, एक्स कॉमन लोगे x minus three, minus one common लोगे x minus three, x minus three direct common ही आ गया ना, x minus three x minus one. Now solve for, solve for strictly increasing, और उसी से हम क्या निकाल देंगे, डिक्रीजिंग, ठीक है। तो हाँ जी, जब एक स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग के लिए सॉल्व कर रहे हैं तो ग्रेटर देन जीरो, ठीक है, minus three x minus three x minus one greater than zero, minus three तो वहां जाके खत्म, तो बचा क्या, बचा एक्स माइनस थ्री और x minus one greater than zero. Let कर लेंगे, एक्स माइनस थ्री बराबर जीरो और एक्स माइनस वन बराबर जीरो, तो एक्स बराबर थ्री आ गया और एक्स बराबर वन आ गया। नंबर लाइन पर रिप्रेजेंटेशन होएगी, ये माइनस इन्फिनिटी, ये इन्फिनिटी। हाँ भाई, लेफ्ट हैंड साइड में कौन आएगा, वन, और राइट हैंड साइड में कौन आएगा, थ्री। अब क्या करेंगे, इसमें वैल्यू पुट करेंगे। गलती मत कर देना ऐसी बच्चों, ऐसी गलती कर मत देना। पता है क्यों गलती नहीं कर देना ऐसी, इससे दिक्कत क्या होगी, क्योंकि बच्चों यहाँ पे ना माइनस थ्री है, मैंने देखा है कई बार बच्चे यहाँ पर वैल्यू पुट कर देते हैं और गलती कर देते हैं। तो बच्चों इस बात का ध्यान रखना कि यहाँ पे माइनस का थ्री है, यहाँ पे किसका थ्री है, माइनस का थ्री है। अगर आप वहां पे पुट कर दोगे तो आप खुद एक बार चेक करो, आपको मैं चेक करवाता हूँ, ठीक है, आपको मैं चेक करवाता हूँ, वैल्यू करके देखना। माइनस इन्फिनिटी से लेके वन के बीच में कौन आता है, जीरो आता है, आता है कि नहीं, जीरो पुट करके देखो, देखो zero minus three minus three, zero minus one minus one, तो ये तो प्लस का थ्री आ गया, ग्रेटर। लेकिन अब इसमें पुट करके देखना जरा, अब इसमें पुट करके देखना, हाँ जी, माइनस का three into zero minus three minus का थ्री, जीरो माइनस वन माइनस का वन, अपने आप अब देखना जरा माइनस का नाइन आया कि नहीं आया, हुई ना गड़बड़। तो इसलिए बच्चों इस बात का ध्यान रखना है हमें, इस बात का हमें क्या रखना है, ध्यान रखना है, और वैल्यू पुट करते हुए चलना है। क्या करते हुए चलना है, वैल्यू पुट करते हुए चलना है, ठीक है।
ठीक है, तो चलो अब वैल्यू पुट करते हुए चलना है, और वैल्यू किसमें पुट करोगे, इसमें पुट करोगे, ठीक है, करके देखो। हाँ जी, माइनस इन्फिनिटी से वन के बीच में वैल्यू पुट करो, जीरो पुट करेंगे, पुट करना बच्चों, जीरो पुट कर रहे हो तो क्या आ रहा था, माइनस नाइन आ रहा था अभी आपके सामने, तो इसका मतलब ये क्या कर रहा है, डिक्रीजिंग। चलो अब वन से थ्री के बीच में कोई वैल्यू पुट करो तो टू आता है, करना पुट बच्चों जरा, माइनस का थ्री तो अपनी जगह पे है ही, टू माइनस थ्री माइनस का one, to minus one one, तो इसका मतलब क्या आ गया भाई, जीरो से बड़ा आ गया, तो इसका मतलब ये हो गया पॉजिटिव। अब आएगा थ्री से इन्फिनिटी, थ्री से इन्फिनिटी में क्या आता है, फोर आता है, फोर पुट करते हैं, चलो माइनस का थ्री तो पहले से ही है, four minus three one, four minus one three, तो ये कितना आया माइनस का नाइन, तो यानी ये भी नेगेटिव आ रहा है, तो इसका मतलब क्या हुआ कि ये भी क्या है, डिक्रीजिंग। सो स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग, हाँ भाई स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग का इंटरवल क्या होगा जल्दी बता दो, एक से तीन, ठीक है, और स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग, डिक्रीजिंग इसका इंटरवल क्या होगा जल्दी बता दो, क्या होगा, माइनस इन्फिनिटी से एक यूनियन तीन से इन्फिनिटी। क्या सभी बच्चों को समझ में आ गया? समझ में आया क्यों पुट किया मैंने यहां पर? क्योंकि अगर इसके आगे माइनस दिख रहा है तो बच्चों यहां से पुट करना शुरू करना, ठीक है। ये बहुत बच्चे, यानी कई बच्चों को देखा मैंने गलती करते हुए, तो इस वजह से ये बोर्ड के पेपर का क्वेश्चन है, ठीक है। अगर ये बोर्ड के पेपर का क्वेश्चन बना है तो किसी रीजन से बना है, और रीजन अब आपको समझ में आ गया होगा कि क्यों बन गया ये बोर्ड का क्वेश्चन।
सर पेन के उसमें सॉल्व तो हम उसी से करेंगे ना।
लेकिन ये थ्री, अब ये थ्री है, जैसे भाई बच्चे कह रहे हैं कि सॉल्व तो हम इससे करेंगे ना, लेकिन भाई ये थ्री कोई जीरो थोड़ी है, ये थ्री भी तो अपने आप में एक वैल्यू रख रहा है ना, और वैल्यू किस चीज की रख रहा है, थ्री अपने आप में ही। क्योंकि अगर मान लो आपके पास कोई, कोई सॉल्यूशन सिक्स आता है और उसको थ्री से मल्टीप्लाई कर दो तो वो वैल्यू कितनी बना सकता है, एटीन बना सकता है, ये भी तो सोचो। लेकिन अगर यही वैल्यू माइनस थ्री है तो वो वैल्यू एटीन थोड़ी बनाएगा, माइनस एटीन बना देगा, मतलब अपने आप में वैल्यू चेंज कर रहा है ना। तो अगर ये चेंज करने की हिम्मत रखता है तो हम इसको भाई इंक्लूड करेंगे, अगर ये चेंज करने की हिम्मत नहीं रखता है तो फिर हम इसको चेंज नहीं करेंगे, ठीक है। ठीक है बच्चों, तो चलिए आज की क्लास में यहीं ओवर कर रहा हूँ, ठीक है। और बच्चों आपको घर से करना है क्वेश्चन नंबर सिक्स और क्वेश्चन नंबर एटीन, ये दो क्वेश्चन करने हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स और क्वेश्चन नंबर एटीन, ठीक है। बाकी बच्चों हम लोग कहाँ से करेंगे, बाकी नेक्स्ट क्लास में आओगे तो इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग के और अच्छे अच्छे क्वेश्चन लेकर आऊंगा, और लगभग दो ढाई क्लास तो दूंगा मैं इसके आप लोगों को, ठीक है। चलिए तो आज की क्लास यहीं खत्म करते हैं, बाय।